तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel education point में। तो आज हम आपके लिए लेके आए राजस्थान कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2024 से संबंधित एक मॉडल पेपर, जिसमें हम बात करेंगे राजस्थान की जितने भी प्रतियोगी परीक्षाएं पिछली बार आयोजित हुई है उन सभी में आए हुए क्वेश्चन के बारे में। तो चलो आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। और पहला प्रश्न हमारा ये रहा, उदयपुर में स्थित राजमहल का निर्माण करवाया गया था, कब करवाया गया ये? पंद्रह सौ सत्तावन में, पंद्रह सौ अट्ठावन में, पंद्रह सौ उनसाठ में और पंद्रह सौ साठ में। तो देखो सबसे पहले ध्यान रखना, राजमहल है आपके उदयपुर में, इसका निर्माण किसने करवाया था? तो उदयपुर का शासक था उदय सिंह है, इसने इसका निर्माण करवाया था। और कब करवाया था? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पंद्रह सौ उनसाठ में। और उदय सिंह ने पंद्रह सौ उनसाठ में ही उदयपुर शहर की स्थापना भी की थी। और किस स्थान पर की थी? तो धूनी नामक स्थान पर इसकी स्थापना की थी। ठीक है, तो ये सभी प्रश्न ध्यान रखने हैं आपको कि राजमहल का निर्माण उदयपुर में उदय सिंह ने करवाया, कब करवाया? पंद्रह सौ उनसाठ में। और पंद्रह सौ उनसाठ में उदयपुर में धूनी नामक स्थान पर उदयपुर शहर की स्थापना की थी। ठीक है, आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर दो, सुनारी सभ्यता कहाँ स्थित है? खेतड़ी में, झुंझुनू में, सीकर में और धौलपुर में। तो सुनारी सभ्यता ये किस जिले में है? तो ये हो जाएगा स्थान तो है ऑप्शन नंबर ए खेतड़ी। और खेतड़ी के अलावा जिला पूछे तो जिला है आपके वर्तमान में नीम का थाना जिला, नीम का थाना जिला। ठीक है, आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर तीन, ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी कहते हैं कालीबंगा को, आहड़ को, गणेश्वर को और रेड को। तो ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गणेश्वर सभ्यता को। और गणेश्वर सभ्यता वर्तमान में आपके किस जिले में है? तो नीम का थाना जिले में है, नीम का थाना। ठीक है, और किस नदी के किनारे विकसित हुई? तो ये आपके कांतली नदी के किनारे विकसित हुई थी। और इसका उपनाम क्या है? तो ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी। और ताम्रवती नगरी किसे कहते हैं? तो आपके आहड़ सभ्यता को कहते हैं ताम्रवती नगरी या धूलकोट या मृतकों का टीला। ये जो उपनाम है यह है आपके आहड़ सभ्यता के। और प्राचीन भारत का टाटा नगर कहते हैं आपके रेड सभ्यता को, जो कि टोंक जिले में है। और कौन सी नदी के किनारे विकसित हुई? तो जो टोंक में जो रेड सभ्यता है वह आपके ढील नदी के किनारे विकसित हुई। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और कालीबंगा सभ्यता के बारे में ध्यान रखना है। कालीबंगा सभ्यता से तीन चार महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, जैसे सबसे पहले मंदिर के सॉरी सबसे पहले जुते हुए खेतों के प्रमाण, जुते हुए खेतों के प्रमाण ये कहाँ से मिले? तो ये कालीबंगा सभ्यता से मिले। दूसरे कपाल छेदन की क्रिया के प्रमाण भी कालीबंगा से मिले। सबसे पहले मिश्रित कृषि के अवशेष भी कालीबंगा सभ्यता से मिले। तो ये आदि जो प्रमुख अवशेष है ये कालीबंगा सभ्यता से मिले। और कालीबंगा सभ्यता वर्तमान में आपके हनुमानगढ़ जिले में है। और ये कौन सी नदी के किनारे विकसित हुई? तो ये आपके घग्गर नदी के किनारे विकसित हुई थी। और इसका सर्वप्रथम उत्खनन किया था तो बीबी लाल तथा बीके थापर ने, और खोज की थी अमलानंद घोष ने। तो ये प्रश्न भी आपको ध्यान रखने हैं। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर चार, बीसलपुर बांध किस नदी पर बना है? बनास नदी, अयड़ नदी, चंबल नदी और साबरमती नदी। तो बीसलपुर बांध ये किस नदी पर बना हुआ है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बनास नदी पर। और कहाँ पर है ये? तो ये है आपके टोडा राय सिंह, जो कि नवीन जिलों के गठन के बाद केकड़ी जिले में है। ठीक है, तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहना है, क्योंकि नवीन जिलों के अनुसार जो भी अपडेट हुए हैं इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे। और ये क्लास कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2024 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो चलो आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच, राजस्थान की प्रथम सहकारी समिति की स्थापना कहाँ की गई? शाहपुरा में, टोंक में, अजमेर में और भिनाय में। तो राजस्थान की प्रथम सहकारी समिति इसकी स्थापना कहाँ पर की गई? Option number D correct answer हो जाएगा भिनाय में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना है इसका कि प्रथम सहकारी समिति आपके भिनाय में है। और भिनाय वर्तमान में किस जिले में है? तो नवीन जिलों के गठन के बाद यह केकड़ी जिले में है। तो ध्यान रखना है कि केकड़ी जिले में राजस्थान की प्रथम सहकारी समिति है तथा केकड़ी जिले में ही बीसलपुर बांध बना हुआ है। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर छः, ख्वाजा फखरुद्दीन की दरगाह स्थित है टोंक, अजमेर, देवली, सरवाड़। तो ख्वाजा फखरुद्दीन की दरगाह ये कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सरवाड़, जो कि पहले अजमेर जिले में आता था, लेकिन नवीन जिलों के गठन के बाद ये केकड़ी जिले में आता है। ठीक है, आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर सात, बीसलपुर बांध परियोजना कहाँ स्थित है? अलवर में, गंगापुर सिटी में, टोडा रायसिंह में और कांकरोली में। तो मैंने अभी आपको बताया कि बीसलपुर बांध जो है वह आपके टोडा रायसिंह केकड़ी जिले में है। और बीसलपुर बांध परियोजना भी बीसलपुर बांध पर ही संचालित है, जो कि टोडा रायसिंह और जिला पूछे तो केकड़ी जिला।
ठीक है, आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर आठ, राजस्थान का सबसे गर्म जिला है? बीकानेर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और चूरू। तो राजस्थान का सबसे गर्म जिला कौन सा है इनमें से? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा चूरू जिला। ठीक है, आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर नौ, गुरु द्रोणाचार्य की तपोभूमि है? स्वच्छर कोटसर, सालासर, तालछापर और मालासर। तो गुरु द्रोणाचार्य इनकी तपोभूमि कौन सी है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तालछापर, जो कि आपके चूरू जिले में है। और ताल छापर जो अभ्यारण्य है वहाँ के क्या प्रसिद्ध है? तो वहाँ के आपके कृष्ण मृग है या काले हिरण वहाँ के प्रसिद्ध हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है, ये प्रश्न भी पूछने लायक है और कई बार परीक्षाओं में पूछा गया प्रश्न है ये। आगे बढ़ते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस, धातु नगरी के नाम से प्रसिद्ध हैं भीलवाड़ा, नागौर, गंगानगर, उदयपुर। तो धातु नगरी के नाम से कौन सा स्थान प्रसिद्ध है या कौन सा जिला प्रसिद्ध है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा नागौर जिला। और अगर भीलवाड़ा जिले के बारे में देखें तो या तो इसे वस्त्र नगरी भी कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसका नाम टेक्सटाइल सिटी, टेक्सटाइल सिटी और इसका नाम देखिए तो अभ्रक नगरी, ठीक है। राजस्थान का मैनचेस्टर आदि उपनाम है आपके भीलवाड़ा जिले के। और राजस्थान का अन्न का कटोरा कहते हैं हम गंगानगर को, ठीक है। और उदयपुर के उपनाम देखें तो इसे झीलों की नगरी भी कहते हैं, फाउंटेन और माउंटेन का शहर भी कहते हैं, एशिया का वियना भी कहते हैं, पूर्व का वेनिस भी कहते हैं और पूर्व का पेरिस कहते हैं आपके जयपुर को। ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, देश की पहली रेल बस सेवा कब शुरू हुई? उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में। तो देश की पहली रेल बस सेवा ये कब शुरू हुई थी? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे में। और कहाँ से हुई थी? तो मेड़ता रोड, मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी तक। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, विशेष ध्यान रखना है कि देश की पहली रेल बस सेवा कब शुरू हुई थी? तो उन्नीस सौ चौरानवे में यह शुरू हुई थी। और कब कहाँ से हुई थी? तो मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी तक यह रेल बस सेवा शुरू हुई थी। ठीक है, आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर बारह, नागौर दरबार का आयोजन कब करवाया गया?
मार्च 1970 में, सॉरी यहाँ पंद्रह सौ सत्तर है, ठीक है, सभी जगह पंद्रह सौ पंद्रह सौ कर देना। मार्च पंद्रह सौ सत्तर में, मई पंद्रह सौ सत्तर में, नवंबर पंद्रह सौ सत्तर में और दिसंबर पंद्रह सौ सत्तर में। तो नागौर दरबार का आयोजन किसने करवाया था? तो अकबर ने करवाया था। ठीक है, किसके सहयोग से करवाया था? तो भारमल के सहयोग से करवाया था। ये दोनों प्रश्न आपको ध्यान रखने हैं। और कब करवाया था? तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा नवंबर पंद्रह सौ सत्तर में। ठीक है, आगे देखते हैं, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर तेरह, बाणासुर का शहीद के नाम से जाना जाता है। मेजर ध्यानचंद को, मेजर शैतान सिंह को, मेजर पीरू सिंह को और मेजर इकबाल को। तो बाणासुर का शहीद इस उपनाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मेजर शैतान सिंह को। और मेजर पीरू सिंह को क्या कहते हैं हम? तो मेजर पीरू सिंह को कहते हैं हम, या इसको इसके बारे में एक ही प्रश्न पूछ पूछा जाता है कि प्रथम परमवीर चक्र विजेता, प्रथम परमवीर चक्र विजेता, ठीक है, चक्र विजेता ये कौन है आपके? तो प्रथम परमवीर चक्र विजेता आपके मेजर पीरू सिंह और बाणासुर के शहीद कहलाते हैं आपके मेजर शैतान सिंह। ठीक है, आगे देखते हैं देखो अगले प्रश्न की तरफ। तो नेक्स्ट प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर चौदह, राजस्थान का जतीन दास कहलाता है। जोरावर सिंह बारहठ, अमरचंद भाटिया, भोगीलाल पांड्या और बालमुकुंद बिस्सा। तो देखो प्रश्न को ध्यान से देखना है, ये चारों ऑप्शन में आपके चार प्रश्न शामिल हैं इसमें। ठीक है, तो सबसे पहले राजस्थान का जतीन दास किसे कहते हैं? तो राजस्थान का जतीन दास कहते हैं आपके option number D Balmukund Bissa को। और बाल मुकुंद बिस्सा का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो पीलवा गांव में। गांव का नाम पूछा जाता है पीलवा गांव में। ठीक है, जोरावर सिंह बारहठ को क्या कहते हैं? तो राजस्थान का राजस्थान का चंद्रशेखर आजाद। तो ध्यान रखना है राजस्थान का चंद्रशेखर आजाद किसे कहते हैं? जोरावर सिंह बारहठ को। और अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का भामाशाह ये किसे कहते हैं? तो अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति का भामाशाह कहते हैं हम अमरचंद भाटिया को। या राजस्थान का मंगल पांडे ये भी कहते हैं हम अमरचंद भाटिया को। और वांगड़ का गांधी वांगड़ का गांधी ये कहते हैं हम भोगीलाल पांड्या को। ठीक है, तो इन सभी प्रश्नों के बारे में भी ध्यान रखना है आपको। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, गोकुल भाई भट्ट का जन्म कहाँ हुआ था? हाथल गांव में, पीलवा गांव में, बेड़सा गांव में और कोल्याणी गांव में। तो गोकुल भाई भट्ट इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो वर्तमान में जो आपके कंपटीशन एग्जाम में प्रश्न आते हैं वह जिलों से संबंधित कम और गांवों का नाम ज़्यादा देने लग गए हैं। और ये जो प्रश्न है आपकी पिछली प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा गया प्रश्न है। तो कौन सा ऑप्शन होगा इसमें? ऑप्शन नंबर ए हाथल गांव, जो कि आपके सिरोही जिले में है। ठीक है, हाथल गांव में जन्म हुआ था गोकुल भाई भट्ट का। पीलवा गांव में जन्म हुआ था, अभी मैंने बताया आपको बाल मुकुंद बिस्सा का। बेड़सा गांव में जन्म हुआ था आपके गोविंद गिरी का, गोविंद गिरी का। और कोल्याणी गांव में जन्म हुआ था आपके मोतीलाल तेजावत का, मोतीलाल तेजावत का। और ध्यान रखना है मोतीलाल तेजावत ने इक्कीस सूत्री मांग पत्र जारी किया जिसे मेवाड़ की पुकार भी कहते हैं। और गोविंद गिरी ने तैंतीस सूत्री मांग पत्र जारी किया जिसे गुरुजी का पत्र कहा जाता है। और गोविंद गिरी ने कौन सा आंदोलन चलाया था? भगत आंदोलन चलाया था। और मोतीलाल तेजावत ने एक ही आंदोलन चलाया था। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर सोलह, लालगढ़ पैलेस का निर्माण किसने करवाया था? अनूप सिंह ने, राय सिंह ने, गंगा सिंह ने, करण सिंह ने। तो लालगढ़ पैलेस किस जिले में है ये? तो ये है आपके बीकानेर जिले में। और इसका निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गंगा सिंह ने। और गंगा सिंह के बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ध्यान रखना है आपको। इन्हें कहते हैं हम आधुनिक भारत का भागीरथ, आधुनिक भारत का भागीरथ। ठीक है, यहाँ बीकानेर केसरी भी इसे कहते हैं। ठीक है, और इन्होंने गंगा नहर के निर्माण करवाया था। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह, तैतीस करोड़ देवी देवताओं के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? राज सिंह, अभय सिंह, करण सिंह, अनूप सिंह। तो तैतीस करोड़ देवी देवताओं का मंदिर किस जिले में है? तो ये है आपके बीकानेर में।
और कंफ्यूज नहीं होना है, तैंतीस करोड़ देवी देवताओं के साल है आपके जोधपुर में, जोधपुर शहर में। ठीक है, तो ध्यान रखना है, दोनों प्रश्न आपको ध्यान रखना है। तैंतीस करोड़ देवी देवताओं के मंदिर का निर्माण कराया था बीकानेर में, किसने? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा अनूप सिंह ने। और तैंतीस करोड़ देवी देवताओं की साल का निर्माण कराया था जोधपुर शहर में, किसने? अभय सिंह ने। ठीक है, तो अभय सिंह ने तैंतीस करोड़ देवी देवताओं की साल का निर्माण करवाया था और अनूप सिंह ने तैंतीस करोड़ देवी देवताओं के मंदिर का निर्माण करवाया था। आगे देखते हैं, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, खेजड़ली घटना के दौरान कितने स्त्री पुरुषों ने अपना बलिदान दिया था? तीन सौ चालीस, तीन सौ तिरपन, तीन सौ तिरसठ, तीन सौ तिहत्तर। तो खेजड़ली घटना ये कब हुई थी? तो ये हुई थी सत्रह सौ तीस में। और उस समय जोधपुर का शासक कौन था? तो अभय सिंह था। ठीक है, और इसमें नेतृत्व किसने किया था? तो अमृता देवी ने। और कितने स्त्री पुरुष घायल हुए थे? ऑप्शन नंबर सी तीन सौ तिरसठ। ठीक है, और इसके बारे में ध्यान रखना है कि उन्नीस सौ चौरानवे में अमृता देवी विश्नोई पुरस्कार की शुरुआत हुई थी। ठीक है, आगे देखते हैं, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर उन्नीस, पांच आंख वाला शासक उपनाम से जाना जाता है? राणा सांगा, राणा कुंभा, हमीरदेव, जैत्र सिंह। तो पांच आंख वाला शासक इस उपनाम से कौन सा शासक जाना जाता है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जैत्र सिंह। ठीक है, और जैत्र सिंह के बारे में ध्यान रखना है कि यह चित्तौड़ का शासक था। ठीक है, और राजस्थान में या मेवाड़ की सर्वप्रथम राजधानी चित्तौड़ को किसने बनाया था? तो जैत्र सिंह ने बनाया था। और भूताला का युद्ध भी इसी ने लड़ा था। भूताला का युद्ध कब हुआ था? ये बारह सौ सत्ताईस में। जैत्र सिंह तथा इल्तुतमिश के बीच में यह युद्ध हुआ था, जिसमें जैत्र सिंह की विजय हुई थी। ठीक है, और इसके अलावा और ध्यान रखना है कि राणा सांगा को कहते हैं हम एक आंख वाला शासक, एक आंख वाला शासक। ठीक है, और राणा कुंभा को कहते हैं हम तीन आंख वाला शासक।
ये प्रश्न भी ध्यान रखना है कि पांच आंख वाला शासक कहते हैं आपके जैत्र सिंह को, एक आंख वाला शासक कहते हैं आपके राणा सांगा को, तीन आंख वाला शासक कहते हैं आपके राणा कुंभा को। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर बीस, राजस्थान में अंग्रेजों द्वारा बनाई गई अंतिम रियासत थी कोटा, शाहपुरा, झालावाड़, बूंदी। तो राजस्थान में अंग्रेजों द्वारा बनाई गई अंतिम रियासत कौन सी थी? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा झालावाड़। ठीक है, आगे देखते देखो, और इसके पहले देखें तो झालावाड़ की स्थापना कब हुई थी? अट्ठारह सौ अड़तीस में। और इसका संस्थापक किसे माना जाता है? तो झाला मदन सिंह, झाला मदन सिंह इसके सबसे पहले शासक थे। आगे देखते देखो अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर इक्कीस, बप्पा रावल ने अपनी राजधानी बनाई थी कुंभलगढ़, नागदा, गोगुंदा, चित्तौड़। तो बप्पा रावल, इसका मूल नाम क्या था? कालभोज। इसके गुरु का नाम क्या था? हरित ऋषि। इसने चित्तौड़ को अपनी राजधानी किसे बनाई थी? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, नागदा को। और इसने मेवाड़ में गुहिल वंश की स्थापना कब की थी? तो सात सौ चौंतीस ईस्वी में इन्होंने चित्तौड़ के शासक मानमोरी को पराजित करके मेवाड़ में गुहिल वंश की स्थापना की थी और अपनी राजधानी बनाई थी नागदा को। ठीक है, और नागदा में ही एकलिंग नाथ जी के मंदिर का निर्माण भी बप्पा रावल ने करवाया था। ये प्रश्न भी ध्यान रखना है। आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर बाईस, संत पीपा का प्रमुख मंदिर स्थित है गागरोन में, बाड़मेर में, बालोतरा में, केकड़ी में। तो संत पीपा इनका प्रमुख मंदिर किस जिले में है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बालोतरा में। और जगह पूछे तो समदड़ी। समदड़ी पहले आपके बाड़मेर जिले में आता था, लेकिन नवीन जिलों के गठन के बाद ये आपके आता है बालोतरा जिले में। और गागरोन में संत पीपा की छतरी है जो कि आपके आता है झालावाड़ में। ठीक है, तो ध्यान रखता संत पीपा की छतरी कहाँ पर है? तो गागरोन में। और संत पीपा की गुफा है केकड़ी में। और स्थान पूछे तो टोडा राय सिंह में। तो ये संत पीपा से संबंधित तीन महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। संत पीपा की छतरी आपके गागरोन में है, संत पीपा की गुफा आपके केकड़ी में है, संत पीपा का मंदिर आपके समदड़ी बालोतरा में है। आगे बढ़ते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेईस, राजस्थान का नरसिंह कहा जाता है नवलदास जी को, दरियाव जी को, भक्त कवि दुर्लभ को, संत धन्ना जी को। तो राजस्थान का नरसिंह किसे कहा जाता है? ऑप्शन नंबर सी, भक्त कवि दुर्लभ को। ठीक है, आगे देखते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर चौबीस, मतीरे की राड़ कब हुई थी? 1640 में, 1642 में, 1644 में और 1646 में। तो मतीरे की राड़ ये किस किस के बीच में थी? तो एक तो था आपके नागौर का शासक था अमर सिंह राठौड़, और एक शासक था आपके बीकानेर का कर्ण सिंह। इन दोनों के बीच में कब हुई थी? ऑप्शन नंबर सी सोलह सौ चौवालीस को यह राड़ हुई थी। अमर सिंह जो था वह आपके नागौर का शासक था और कर्ण सिंह जो है वह आपके बीकानेर का शासक था। ठीक है, फिर इन दोनों के बीच में मध्यस्थता कराई गई थी इस युद्ध के बाद। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर 25, सज्जनगढ़ दुर्ग किस पहाड़ी पर बना हुआ है? चिड़ियाटुक पहाड़ी, भामती पहाड़ी, बांसदरा पहाड़ी, ईगल की पहाड़ी। तो सज्जनगढ़ दुर्ग यह है आपके उदयपुर में और इसका उपनाम क्या है? तो उदयपुर का मुकुटमणि। ठीक है, और कौन सी पहाड़ी पर है ये? ऑप्शन नंबर सी बांसदरा पहाड़ी पर। और अगर अन्य पहाड़ियों के बारे में देखें तो चिड़ियाटुक पहाड़ी पर है आपके मेहरानगढ़ दुर्ग, जो स्थित आपके नवीन जिलों के गठन के बाद जोधपुर शहर में। ठीक है, और भामती पहाड़ी पर है आपके कौन सा दुर्ग? शाहबाद दुर्ग, जो कि आपके बारह जिले में है। ईगल की पहाड़ी पर आपके जयगढ़ दुर्ग। ठीक है, जिसका निर्माण मिर्जा राजा जयसिंह ने करवाया था और यहाँ पर प्रसिद्ध तोप है जयबाण तोप, जिसका निर्माण सवाई जयसिंह ने करवाया था। आगे बढ़ते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26, प्रसिद्ध एकलिंगनाथ जी के मंदिर का निर्माण कब करवाया गया था? 730 में, 732 में, 734 में और 736 में। तो प्रसिद्ध एकलिंगनाथ जी का मंदिर, इसका निर्माण किसने करवाया था? तो इसका निर्माण कराया था बप्पा रावल ने।
कहाँ पर कराया था? तो ये कराया था आपके उदयपुर में। कब करवाया था? ऑप्शन नंबर सी सात सौ चौंतीस ईस्वी में। ठीक है, और एकलिंगनाथ जी का जो मंदिर है यह लकुलिश संप्रदाय से संबंधित है, लकुलिश संप्रदाय। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, परशुराम गुफा किस जिले में स्थित है? अजमेर, राजसमंद, टोंक, भीलवाड़ा। तो परशुराम गुफा जो है वह आपके ऑप्शन नंबर बी राजसमंद जिले में है। ठीक है, और ध्यान रखना राजसमंद जिले के दो महत्वपूर्ण मंदिर, एक तो है श्रीनाथ जी का मंदिर, श्रीनाथ जी का मंदिर, और है कि द्वारकाधीश मंदिर, द्वारकाधीश मंदिर। ये दोनों प्रमुख मंदिर भी आपके राजसमंद जिले में हैं और परशुराम गुफा भी आपके राजसमंद जिले के अंतर्गत स्थित है। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, गुहिल वंश की कुल देवी हैं बाण माता, करणी माता, जीण माता, तनोट माता। तो गुहिल वंश की कुल देवी कौन सी लोक देवी है? तो ये हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर ए बाण माता। ठीक है, और बाण माता का मंदिर आपके चित्तौड़गढ़ जिले में। और करणी माता का मंदिर कहाँ पर है? तो देशनोक बीकानेर में। ठीक है, और करणी माता के बारे में ध्यान रखना है कि इनके बचपन का नाम या मूल नाम क्या था? तो रिद्धि बाई। और इनका उपनाम क्या है? तो इन्हें चूहों की देवी भी कहते हैं, चूहों की देवी। ये प्रश्न ध्यान रखना है आपको। और इसी प्रकार जीर्ण माता के बारे में देखें तो जीर्ण माता, इनका मंदिर है रेवासा सीकर में। ठीक है, और इनके मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो राजा हट्टड ने इनके मंदिर का निर्माण करवाया था। उप नाम क्या है? तो मधुमक्खियों की देवी। मधुमक्खियों की देवी किन्हें कहते हैं? जीर्ण माता को कहा जाता है। ठीक है, और तनोट माता के बारे में ध्यान रखना है कि तनोट माता के उपनाम है एक तो बीएसएफ के जवानों की देवी, दूसरा है रुमाल वाली देवी, ठीक है, और इनका मंदिर है आपके जैसलमेर में। ये तीनों प्रश्न भी ध्यान में रखने हैं इनके बारे में। आगे बढ़ते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर उनतीस, नौगांवा का जैन मंदिर किस जिले में स्थित है? अलवर, खैरथल तिजारा, अनूपगढ़, शाहपुरा। तो नौगांवा का जैन मंदिर यह किस जिले में है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा खैरथल तिजारा जिले में। ठीक है, आगे बढ़ते देखो अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर तेईस, नरेंद्र मंडल का गठन कब हुआ था? 1919 में, 1920 में, 1921 में और 1922 में। तो नरेंद्र मंडल इसका गठन कब हुआ था? ऑप्शन नंबर सी 1921 में। और नरेंद्र मंडल के प्रथम चांसलर, प्रथम चांसलर कौन थे? तो बीकानेर के शासक थे गंगा सिंह। बीकानेर के शासक गंगा सिंह जो थे वह नरेंद्र मंडल के प्रथम चांसलर थे। ये प्रश्न भी परीक्षा में पूछा गया है पिछली परीक्षा में। और इसका गठन कब हुआ था? तो 1921 में इसका गठन हुआ था। आगे बढ़ते देखो अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर इकतीस, करणी माता के मंदिर की नींव किसने रखी थी? कल्याणमल ने, बीका ने, चैत्र सिंह ने और राज सिंह ने। तो करणी माता का मंदिर अभी मैंने बताया कहाँ पर है? देशनोक, जो कि आपके बीकानेर में है। ठीक है, और उनका जन्म किस जिले में हुआ था? तो करणी माता का जन्म हुआ था आपके जैसलमेर जिले में। ठीक है, और इनके मंदिर की नींव किसने रखी थी? ऑप्शन नंबर बी बीका ने इसके मंदिर की नींव रखी थी। आगे बढ़ते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, जोधपुर के किस शासक ने नाथ संप्रदाय को अपनाया था? भीम सिंह, विजय सिंह, मान सिंह, अभय सिंह। तो जोधपुर के किस शासक ने नाथ संप्रदाय को अपनाया था? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा मान सिंह। और इन्होंने जोधपुर में नाथ संप्रदाय के प्रमुख पीठ महामंदिर का निर्माण कराया। महामंदिर का निर्माण। और मान सिंह के गुरु का नाम क्या था? I S Devnath. I S Devnath. ठीक है, तो ये प्रश्न भी आपको ध्यान में रखने हैं। आगे बढ़ते देखो अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर तैंतीस, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर का शासक था जसवंत सिंह द्वितीय, मान सिंह, तख्त सिंह, समर सिंह। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर का शासक कौन था? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तख्त सिंह। ठीक है, और जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट कौन था? तो उस समय था मेक मौसम।
ठीक है, ये दोनों प्रश्न भी आपको विशेष ध्यान रखने हैं। तो आगे बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर चौंतीस, जसवंत थड़ा का निर्माण कब करवाया गया था? 1904 में, 1906 में, 1908 में और 1910 में। तो जसवंत थड़ा इसको कहते हैं हम थार का गड़ा भी इसको कहते हैं। ठीक है, थार का गड़ा इसका निर्माण किसने करवाया था? तो सरदार सिंह ने। कब करवाया था? ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, 1906 में इसका निर्माण करवाया था। ठीक है, आगे बढ़ते देखो अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर 35, एकीकरण के समय जोधपुर का शासक था उम्मेद सिंह, हनुमान सिंह, सुमेर सिंह और सरदार सिंह। तो एकीकरण के समय जोधपुर का शासक कौन था? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हनुमान सिंह। और ये हनुमान सिंह जो था वह आपके पाकिस्तान में मिलना चाहता था, पाकिस्तान के साथ मिलना चाहता था। और एकीकरण के बारे में ध्यान रखना है कि राजस्थान का जो एकीकरण वह सात चरणों में हुआ तथा इसे पूर्ण होने में दो वर्ष और कितने माह? सात माह और चौदह दिन लगे थे। ठीक है, आगे बढ़ते देखो अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर छत्तीस, अश्वमेध यज्ञ करवाने वाला अंतिम हिंदू शासक था? सवाई प्रताप सिंह, मान सिंह प्रथम, सवाई जय सिंह, राम सिंह द्वितीय। तो अश्वमेध यज्ञ करवाने वाला अंतिम हिंदू शासक कौन था? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सवाई जय सिंह। और सवाई जय सिंह के बारे में ध्यान रखना है कि इन्होंने सात मुगल बादशाहों का शासन देखा था और 1725 में इन्होंने जिज महमूद शाही की स्थापना की थी ग्रह नक्षत्रों की जानकारी के लिए। और 1727 में इन्होंने जयपुर शहर की स्थापना की थी जिसके वास्तुकार थे विद्याधर भट्टाचार्य। ठीक है, और इन्होंने प्रसिद्ध जयबाण तोप का निर्माण भी करवाया था जयगढ़ दुर्ग में। ठीक है, जयबाण तोप का निर्माण। ये प्रश्न थे आपके सवाई जयसिंह से संबंधित। और सवाई राम सिंह जो था वह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जयपुर का शासक था। और सवाई प्रताप सिंह ने सत्रह सौ निन्यानवे में हवा महल का निर्माण करवाया जो कि पांच मंजिला था। ठीक है, और उस्ताद लालचंद इसके वास्तुकार थे। आगे बढ़ते देखो अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर सैंतीस, जयपुर के किस शासक ने राधा गोविंद संगीत सार सम्मेलन का आयोजन करवाया था? मिर्जा राजा जयसिंह ने, सवाई जयसिंह ने, सवाई प्रताप सिंह ने और भगवान दास ने। तो जयपुर के किस शासक ने राधा गोविंद संगीत सार सम्मेलन का आयोजन करवाया था? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सवाई प्रताप सिंह ने। और इसके अध्यक्ष कौन थे? तो अध्यक्ष थे आपके ब्रजपाल भट्ट।
ब्रजपाल भट्ट। ठीक है, आगे देखते देखो अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर अड़तीस, राजस्थान में सबसे ज़्यादा तहसीलों वाला जिला है? जयपुर शहर, जयपुर ग्रामीण, दुद्दू और जोधपुर शहर। तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा तहसीलों वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा जयपुर ग्रामीण। और सबसे कम तहसीलों वाला जिला कौन सा है? दुद्दू जिला। ठीक है, आगे बढ़ते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, निम्न में से किस स्वतंत्रता सेनानी को वेलूर जेल में कैद किया गया था? अर्जुन लाल सेठी को, विजय सिंह पथिक को, जय नारायण व्यास को, प्रताप सिंह बारहट को। तो किस स्वतंत्रता सेनानी को वेलूर जेल में कैद किया था? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अर्जुन लाल सेठी को। ठीक है, और अर्जुन लाल सेठी को नरम दल व गरम दल के बीच की कड़ी भी कहा जाता है, बीच की कड़ी। तो प्रश्न पूछा गया है कि नरम दल व गरम दल के बीच की कड़ी किसे कहा गया है? तो अर्जुन लाल सेठी को कहा गया है। और देखिए देखो तो जो विजय सिंह पथिक है इन्हें टोडगढ़ दुर्ग में कैद किया था, टोडगढ़ दुर्ग में। और जय नारायण व्यास जो है उन्हें सिवाना दुर्ग में कैद किया था। ठीक है, और प्रताप सिंह बारहट को बरेली जेल में कैद किया था। ये प्रश्न भी आपको ध्यान रखने हैं। आगे बढ़ते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चालीस, गांधी जी के पांचवें पुत्र कहलाते हैं? जमनालाल बजाज, प्यारेलाल गुप्ता, मोतीलाल तेजावत, गोकुल भाई भट्ट। तो गांधी जी के पांचवें पुत्र या गुलाम नंबर चार या अन्य नाम क्या है? गुलाम नंबर चार। ये उपनाम किसके है? Option number C sorry A Jamnalal Bajaj के। ठीक है, मास्टर प्यारेलाल गुप्ता को कहते हैं हम चिड़ावा के गांधी, चिड़ावा के गांधी। ठीक है, मोतीलाल तेजावत को हम क्या कहते हैं? तो इन्हें कहते हैं मेवाड़ का गांधी। ठीक है, और गोकुल भट्ट भट्ट को कहते हैं हम राजस्थान का गांधी। तो इन प्रश्नों को भी आपको ध्यान में रखने हैं। आगे बढ़ते देखो अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न नंबर इकतालीस, जाम्भोजी का जन्म कहाँ हुआ था? जोधपुर, बीकानेर, फलोदी, नागौर। तो जाम्भोजी का जन्म हुआ था पीपासर में, जो कि ऑप्शन नंबर डी नागौर जिले में है। ठीक है, और जाम्भोजी का उपनाम है पर्यावरण वैज्ञानिक।
ठीक है, और जाम्भोजी ने कौन सा संप्रदाय चला था? विश्नोई संप्रदाय। ये सब प्रश्न भी आपको ध्यान रखने हैं। आगे बढ़ते देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बात करते हैं अगले प्रश्न की। प्रश्न नंबर बयालीस, कृषि कार्यों के उपकार देवता कहलाते हैं? गोगा जी, पाबू जी, तेजा जी, रामदेव जी। तो कृषि कार्यों के उपकार देवता ये कौन से लोक देवता कहलाते हैं? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा तेजा जी। ठीक है, और तेजा जी को इनके अलावा काला बा, बाला देवता भी कहते हैं। काला और बाला लोक देवता, ये भी तेजा जी का ही उपनाम है। ठीक है, और राजस्थान का सबसे बड़ा पशु मेला है वो तेजा जी का पशु मेला लगता है, और तेजा जी पशु मेला लगता है परबतसर नागौर में। परबतसर पहले नागौर जिले में आता था, लेकिन नवीन जिलों के गठन के बाद ये आता है आपके डीडवाना कुचामन जिले में। ठीक है, और इसी प्रकार गोगा जी के बारे में देखें तो गोगा जी को कहते हैं हम जहार पीर। ठीक है, और गोगा जी की शीश मेड़ी है आपके ददरेबा में, जो कि चूरू जिले में है, जहाँ पर गोगा जी का जन्म हुआ था। और गोगा जी की दूर मेड़ी है आपके नोहर में, जो कि हनुमानगढ़ जिले में है। ठीक है, और यहाँ पर क्या हुआ था, गोगा जी की समाधि ली थी। ठीक है, इसी प्रकार पाबू जी की बात करें तो पाबू जी को कहते हैं हम ऊँटों के देवता, ऊँटों के देवता। ठीक है, यहाँ पाबू जी को लक्ष्मण का अवतार भी माना जाता है, लक्ष्मण का अवतार। और इनका मेला पड़ता है चैत्र अमावस्या के दिन, चैत्र अमावस्या के दिन का मेला पड़ता है। और रामदेव जी के बारे में ध्यान रखना है, इम्पोर्टेंट प्रश्न है और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। एकमात्र लोक देवता जो एक कवि भी थे। ठीक है, और इन्होंने 24 बाजिया नृत्य ग्रंथ की रचना की थी। आगे बात करते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर 43, दरिया कहाँ की प्रसिद्ध हैं? डेगाना, टांकला, कोटन, ताउसर। तो दरिया प्रसिद्ध है आपके ऑप्शन नंबर बी टांकला गांव की, जो कि आपके नागौर जिले में स्थित है। ठीक है, आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। प्रश्न नंबर 44, चूरू जिले का शुभंकर है बाघ, घड़ियाल, शाहीन और कृष्ण मृग। तो चूरू जिले का शुभंकर क्या है आपके? ऑप्शन नंबर डी कृष्ण मृग। ठीक है, जो बाघ जो है वह आपके सवाई माधोपुर जिले का शुभंकर है।
सवाई माधोपुर जिले का शुभंकर। घड़ियाल की बात करें तो ये आपके करौली जिले का शुभंकर है। और शाहीन की बात करें तो ये आपके सीकर जिले का शुभंकर है। ठीक है, और कृष्ण मृग जो है वह आपके चूरू जिले का शुभंकर है। आगे देखते हैं देखो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, धर्म स्तूप कहाँ स्थित हैं? चूरू में, बीकानेर में, कोटा में और डींग में। तो प्रसिद्ध धर्म स्तूप जो है वह आपके ऑप्शन नंबर ए चूरू में स्थित है। ठीक है, आगे देखते हैं देखो अगले प्रश्न के बारे में। प्रश्न नंबर छियालीस, कबीर पाठशाला व कन्या पाठशाला की स्थापना किसने की थी? राम सिंह ने, स्वामी गोपाल दास ने, मूलचंद जी ने और राम प्रताप ने। तो एक तो है कबीर पाठशाला और दूसरी है कन्या पाठशाला। इन दोनों की स्थापना कब हुई थी? तो 1907 में। कहाँ पर हुई थी? तो ये हुई थी आपके बीकानेर में, सॉरी चूरू में। ठीक है, और किसने की थी? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा स्वामी गोपाल दास ने। ठीक है, आगे देखते देखो अगले प्रश्न के बारे में। प्रश्न नंबर सैंतालीस, देवेंद्र झाझड़िया का जन्म कहाँ हुआ था? बालाथल में, राजगढ़ में, सुजानगढ़ में और आमेर, आमेर में। तो देवेंद्र झाझड़िया इनका जन्म हुआ था ऑप्शन नंबर सी सुजानगढ़ में। आगे बात करते हैं देखो अगले प्रश्न की। प्रश्न नंबर अड़तालीस, संत पीपा जी की तपोस्थली टोडा स्थित है। टोंक, भीलवाड़ा, शाहपुरा और केंकड़ी। जो संत पीपा जी की तपोस्थली है टोडा, ये किस जिले में स्थित है? ऑप्शन नंबर डी केकड़ी जिले में। और यहाँ पर क्या है? तो यहाँ पर संत पीपा जी की गुफा स्थित है। ठीक है, और संत पीपा जी का मंदिर है आपके बालोतरा जिले में तथा संत पीपा की छतरी आपके गागरोन दुर्ग में। आगे देखते देखो अगले प्रश्न के बारे में। प्रश्न नंबर उनपचास, देश का सबसे कम तहसील व उपखंड वाला जिला कौन सा है? दौसा, करौली, डींग और दुद्दू। तो देश का सबसे कम तहसील और उपखंड वाला जिला है आपके ऑप्शन नंबर डी दुद्दू जिला। और दुद्दू जिले में तीन तहसीलें हैं, एक तो है आपके दुद्दू, दूसरी है आपके फागी और तीसरी है मौजमाबाद। ये तीन तहसीलें हैं और मौजमाबाद जो है वह मान सिंह की जन्मस्थली है। और दुद्दू जिले के बारे में और ध्यान रखना है कि राजस्थान का एकमात्र जिला जो ग्राम पंचायत ग्राम पंचायत से सीधा जिला बना है। दुद्दू पहले एक ग्राम पंचायत थी और ग्राम पंचायत से सीधे एक जिला बन गई है। ठीक है, और दुद्दू में एक नारायणा स्थान है जहाँ पर संत दादू दयाल जी की जन्म, जहाँ पर प्रमुख स्थली है, दादूपंथी संप्रदाय की प्रमुख पीठ है यहाँ पर। ठीक है, आगे देखते देखो अगले प्रश्न के बारे में और आज के अंतिम प्रश्न के बारे में, प्रश्न नंबर 50। राजस्थान का कबीर किसे कहते हैं? धन्ना जी को, पीपा जी को, दादू दयाल जी को और रैदास जी को। तो राजस्थान का कबीर कहते हैं आपके option number C Dadu Dayal ji को। ठीक है, और दादू दयाल जी की प्रमुख पीठ है, मैंने अभी बताया नारायणा, जो कि दुद्दू जिले में है। ठीक है, और यहाँ पर ध्यान रखना है कि संत दादू दयाल जो थे उन्होंने निपंख आंदोलन चलाया था। निपंख आंदोलन, ठीक है, निपंख आंदोलन किसने चलाया था? आंदोलन ये किसने चलाया था? तो ये चलाया था आपके दादू दयाल जी ने। और दादू दयाल जी ने दादूपंथी संप्रदाय या परब्रह्म संप्रदाय की स्थापना की थी। परब्रह्म संप्रदाय दादू दयाल ने चलाया था। तो ये रहा दोस्तों आज का वीडियो जिसमें हमने बात की राजस्थान कृषि पर्यवेक्षक भर्ती 2024 से संबंधित 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में। तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।